Hello friends, welcome back to my channel Rakhi terrace garden. ये देखिए फ्रेंड्स, आज मैं अपने paan के Plant का reporting करूंगी और मैं आपको पूरा बताऊंगी कि मैंने किस तरह की सॉइल मिक्स की है उसमें और किस तरह मैंने इसको रिपोर्ट किया है paan के Plant को। जैसे कि मैंने पहले वीडियो में आपको बताया कि paan के Plant को ग्रो करना बहुत ईजी है। मैंने इसकी कटिंग भी लगानी बताई थी आपको किस तरह के इसकी कटिंग लगाई जाती है। आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कीजिए और शेयर भी कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं बताती हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं, मेरे जो paan के Plant की जो सॉइल है वो रेड वाली सॉइल है, तो मैं इसकी जो सॉइल है वो पूरी की पूरी हटा दूंगी। ये देखिए आप, रेड कलर की सॉइल जो पूना में और कलकत्ता में जो प्लांट आते हैं उन्हीं में होती है ज़्यादातर। और इसमें एक छोटी सी बास्केट भी लगी हुई है, जैसे इसमें कटिंग लगाई होगी तो बास्केट लगाई होगी। तो अब मैं इसको बड़ा पॉट दूंगी तो मैं इसको, इसकी जो बास्केट लगी हुई है छोटी सी, वो भी रिमूव कर दूंगी पूरा। मैं उसको, मैं आपको वीडियो में पूरा बताऊंगी मैंने किस तरह से किया है और सारी की सारी सॉइल निकाल दूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, हम अब इसमें से पॉट में से अपना प्लांट निकाल लेते हैं। ये देखिए आप, जो मेरे paan के Plant की कंडीशन है वो बहुत अच्छी है और ग्रोथ भी बहुत अच्छी चल रही थी इसकी। तो ये बरसात के मौसम में मैंने सोचा इसको मैं रिपोर्ट कर देती हूँ। ये देखिए, इसकी जड़ें पूरे पॉट में फैली हुई हैं। तो इसकी जो सॉइल है वो पूरी की पूरी मुझे निकालनी है। तो मैं आपको बताती हूँ कि मैं निकालने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से मैंने इसको निकाला है। ये देखिए आप। और जो हमें पॉट लेना है, अब हमें बड़ा पॉट लेना होगा क्योंकि हमें अपने paan के Plant की जो ग्रोथ है वो ज़्यादा करनी है, तो पॉट थोड़ा गहरा लेना होगा। दस या बारह इंच का पॉट ज़रूर लीजिए आप paan के Plant को ग्रो करने के लिए। और उसको कभी भी शैलो पॉट में मत लगाइए, थोड़ा सा जो गहरा पॉट होता है वही होना चाहिए। और उसका जो ड्रेनेज है वो बहुत अच्छा होना चाहिए। उसको ड्रेनेज को ढकने के लिए मैंने एक दीपक का यूज़ किया है ताकि जो इसका ड्रेनेज सिस्टम है वो आसानी से हो जाए, इसमें पानी रुके नहीं, क्योंकि पानी रुकता है paan के Plant में तो paan का प्लांट बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। अगर पानी कम होगा तब भी paan का प्लांट ख़राब हो जाएगा और पानी ज़्यादा होगा तब भी paan का प्लांट ख़राब हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरी की पूरी मिट्टी जड़ से अलग कर दी है और इसको बहुत ही केयरफुली आपको करना है क्योंकि जड़ें ख़राब नहीं होनी चाहिए। अगर जड़ें ख़राब हो गई तो paan के Plant को ग्रो होने में ख़राब भी हो सकता है आपका प्लांट और रिमूव करने में प्रॉब्लम होगी। ये देखिए आप, जो मैंने सॉइल बनाई है उसमें मैंने एक पार्ट मिट्टी, एक पार्ट कंपोस्ट और एक पार्ट सैंड, मैंने ये तीनों चीज़ मिक्स की है। और बहुत भुरभुरी मिट्टी बनानी है ताकि जो उसका जो पानी का जो ड्रेनेज है वो मिट्टी में रुके ना। तो आपको बहुत ही सैंडी मिट्टी बनानी है, बहुत ही ध्यान से मिट्टी को बहुत अच्छी तरह आपको बनाना है।
और ये देखिए कितनी भुरभुरी मिट्टी है, बहुत ही अच्छी मिट्टी है। और मैंने इसमें एक दो मुट्ठी कम मैंने कोकोपीट भी डाली है। और देखिए जब भी आप कोई प्लांट रिपोर्ट करें तो आप मिट्टी में थोड़ा फंगस ना लगे इस वजह से, क्योंकि बरसात के मौसम में हमारे प्लांट में फंगस का डर रहता है। तो मैंने थोड़ी सी एक चम्मच हल्दी मिलाई है। एक पॉट के 10-12 इंच के पॉट में आधी या एक चम्मच हल्दी बहुत रहती है, तो आप उसको मिला लीजिए। और ये देखिए रेड वाली मिट्टी है, मैंने इसकी बास्केट भी बहुत केयरफुली बास्केट हटानी है, जड़ नहीं कटनी चाहिए। मैंने बहुत आसानी से, बहुत आराम से, मैंने बहुत धीरे धीरे बास्केट को रिमूव कर दिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने पान के प्लांट को रिपोर्ट कर दिया है। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है पान का प्लांट रिपोर्ट होने के बाद। और अब इसमें आपको बहुत अच्छी तरह पानी देना है। रिपोर्ट करने के बाद फर्स्ट टाइम आपको बहुत अच्छी तरह पानी देना है इसको, ताकि आपको पता चल जाए कि जो इसका ड्रेनेज है वो बिल्कुल सही है, अगर नीचे से पानी निकल रहा है तो। और सबसे ज़रूरी बात, आपको मॉस स्टिक ज़रूर लगानी है पान के प्लांट में। अगर आप मॉस स्टिक लगाते हैं तो पान के प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है, तो आपको मॉस स्टिक ज़रूर लगानी है। और बहुत सारी स्टेम्स निकली हैं मेरे पान के प्लांट में, काफ़ी तरह की। ये देखिए छोटी छोटी अलग अलग स्टेम निकल रही हैं मेरे प्लांट में, तो बहुत अच्छी तरह ग्रो कर रहा है पान का प्लांट। और रिपोर्ट होने के बाद तो इसकी ग्रोथ और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो यही कुछ चीज़ें थी जो मैंने अपने पान के प्लांट में की हैं। आप भी इस तरह से अपने प्लांट को रिपोर्ट कर सकते हैं। और अब मैं आपको 20 दिन के बाद का आपको इसको अपडेट दूंगी कि किस तरह से पान का प्लांट मैंने केयर की है उसकी, और किस तरह से मेरा पान का प्लांट ग्रो कर रहा है रिपोर्ट होने के बाद। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अब हम 20 दिन के बाद। ये देखिए फ्रेंड्स, 20 दिन के बाद का अपडेट मेरे प्लांट का। और प्लांट बहुत अच्छी तरह सर्वाइव कर रहा है, ग्रो कर रहा है, क्योंकि ये मौसम बहुत अच्छा होता है प्लांट्स के लिए, रिपोर्टिंग के लिए। और सभी प्लांट्स, जो भी आपके प्लांट्स हैं, आप इस समय बिल्कुल रिपोर्ट कर सकते हैं और वो ख़राब होने के बहुत कम चांसेस होते हैं उनके, अगर थोड़ा सा ध्यान दिया जाए तो। और ये जो इसकी स्टेम है थोड़ा बढ़ गई थी, तो मैंने इसमें एक स्टिक लगा के उसके ऊपर चढ़ा दिया ताकि पान का प्लांट और थोड़ा बड़ा हो जाए, क्योंकि मॉस स्टिक थोड़ी छोटी थी तो मैंने उस पर ना करके मैंने थोड़ा और उसको बड़ा कर दिया। ये देखिए आप, बहुत नई नई लीव्स निकली हैं और बहुत शाइनिंग आ गई है रिपोर्ट करने के बाद प्लांट में। तो बहुत अच्छी तरह ग्रो कर रहा है मेरा प्लांट अब। आप देखिए रिपोर्ट करने के बाद बहुत अच्छी तरह ग्रोथ पकड़ी है इसने। और पान के प्लांट बहुत प्यारा लग रहा है, लीव्स बहुत शाइनी है। और मैं इसको आपको बताऊंगी कि मैंने इसको कौन सा फर्टिलाइज़र दिया था, वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर शेयर करूंगी, कि जिससे कि आपके पान के प्लांट की जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छी तरह ग्रो करेगा। तो वो ग्रोथ जो थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है अगर हम इसमें फर्टिलाइज़र टाइम टाइम पर देते रहें तो। तो यही कुछ चीज़ें थी मेरे पान के प्लांट के बारे में। आप भी इस तरह से अपने पान के प्लांट को रिपोर्ट करिए और उसकी केयर करिए, तो वो उसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो जाएगी। चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। Happy gardening.